हेलो लिसनर्स, आज हम बात करने वाले हैं समय के सर्वश्रेष्ठ उपयोग के तीस सिद्धांतों में से दूसरा सिद्धांत, आर्थिक लक्ष्य बनाएँ। लक्ष्य से आपकी योजना को आकार मिलता है। योजना से आपके कार्य तय होते हैं, कार्यों से परिणाम हासिल होते हैं और परिणाम से आपको सफलता मिलती है और यह सब लक्ष्य से शुरू होता है। ये बात कर रहे हैं सैड हेल्मस्टेटर। अगर आपका कोई लक्ष्य ही नहीं है तो आपकी सफलता संदिग्ध है। अगर आप यही नहीं जानते हैं कि आप कहाँ पहुँचना चाहते हैं तो आप कहीं नहीं पहुँच सकते। जैसे किसी यात्रा पर जाने से पहले आपको यह पता होना चाहिए कि आप कहाँ जाना चाहते हैं। उसी तरह आपको यह भी पता होना चाहिए कि आर्थिक क्षेत्र में आप कहाँ पहुँचना चाहते हैं, तभी आप वहाँ तक पहुँच सकते हैं। यदि आपकी कोई मंजिल ही नहीं है तो आप वहाँ तक पहुँचने की योजना कैसे बनाएँगे और उस दिशा में कैसे चलेंगे? अगर आप जीवन में कुछ करना चाहते हैं तो यह जान लें कि लक्ष्य के बिना काम नहीं चलेगा। लक्ष्य दो प्रकार के होते हैं, सामान्य लक्ष्य और निश्चित लक्ष्य। सामान्य लक्ष्य इस प्रकार होते हैं, मैं और ज़्यादा मेहनत करूँगा, मैं अपनी कार्यकुशलता बढ़ाऊँगा, मैं अपनी योग्यता में वृद्धि करूँगा, इत्यादि इत्यादि। दूसरी ओर स्पष्ट लक्ष्य इस प्रकार के होते हैं, मैं हर दिन आठ घंटे काम करूँगा, या मैं हर महीने बीस हज़ार रुपए कमाऊँगा, या सॉफ्टवेयर डिज़ाइनिंग का कोर्स करूँगा। स्पष्ट लक्ष्य वे होते हैं जिन्हें नापा या जांचा जा सकता है। लक्ष्य जितना स्पष्ट होता है, आपके सफल होने की संभावना उतनी ही ज़्यादा होती है। स्पष्ट आर्थिक लक्ष्य सफलता के लिए कितने महत्वपूर्ण होते हैं, इसका एक उदाहरण देखें। एक सेल्समैन की पत्नी अस्पताल में लंबे समय तक भर्ती रही। हैरानी की बात यह थी कि उस साल सेल्समैन ने अपने सामान्य औसत से लगभग दोगुना सामान बेचा। जब उससे उसकी सफलता का कारण पूछा गया तो उसने कहा कि अस्पताल का बिल उसके सामने रखा था और वह सटीकता से जानता था कि बिल चुकाने के लिए उसे कितना सामान बेचना होगा। इस उदाहरण से स्पष्ट हो जाता है कि अगर कोई मनुष्य ठान ले तो वह अपने आर्थिक लक्ष्य हासिल कर सकता है, बशर्ते उसके सामने स्पष्ट लक्ष्य हो। अमीर बनने का मतलब है पैसा होना, बेहद अमीर बनने का मतलब है समय होना। मार्गरेट बुनानो ने यह बात कही है।
इसलिए समय के सर्वश्रेष्ठ उपयोग का दूसरा सिद्धांत है आर्थिक लक्ष्य बनाएँ। आर्थिक लक्ष्य बनाना बहुत ही आसान है। आपको पहले तो यथार्थवादी ढंग से यह तय करना है कि आप हर महीने कितनी धनराशि कमाना चाहते हैं और फिर गणित की सहायता से यह पता लगाना है कि इस धनराशि को कैसे कमाया जाए। उदाहरण के लिए, अगर कोई दुकानदार हर महीने दस हज़ार रुपये कमाना चाहता है और उसे एक प्रोडक्ट बेचने पर पचास रुपये का लाभ होता है तो गणित आसान है। उसे हर महीने 200 प्रोडक्ट बेचने हैं। ये कैलकुलेट कैसे हुआ? देखिए, दस हज़ार को हमने क्या कर दिया? फिफ्टी से डिवाइड कर दिया, है ना? तो आपको क्या मिलेगा? यहाँ पर 200 यदि वह महीने में 25 दिन काम करता है तो उसे हर दिन आठ प्रोडक्ट बेचने होंगे। तो हमने क्या किया? 200 को भी 25 वर्किंग डे से डिवाइड कर दिया तो एट निकलेगा, है ना? तो इससे क्या हुआ? तो ये हमारी कैलकुलेशन क्या निकली कि अगर पचास रुपए हर प्रोडक्ट में अगर वो बचा रहा है तो हर महीने अगर वो पच्चीस दिन काम करता है तो ये हर दिन इसका मतलब उसको आठ प्रोडक्ट बेचने पड़ेंगे, है ना? तो औसत का यह आंकड़ा जानने के बाद अब वह काम को टाल नहीं सकता। अब वह मूड न होने या बोरियत का बहाना भी नहीं बना सकता। इसलिए क्योंकि कागज़ पर अंकों का गणित उसे बता रहा है कि अगर लक्ष्य प्राप्त करना है तो उसे हर दिन कितना काम करना ही पड़ेगा। स्पष्ट लक्ष्य होने पर आपको हर पल पता रहता है कि आपने कितनी प्रगति की है और यह संतोषजनक है या नहीं। जो अभी हमने उदाहरण देखा, अगर हम उसकी बात करें, अगर दुकानदार शाम तक आठ प्रोडक्ट बेच लेता है तो वह जान जाएगा कि उसने आज का लक्ष्य पूरा कर लिया है। परंतु अगर वह आठ प्रोडक्ट नहीं बेच पाता तो उसे यह एहसास हो जाएगा कि मासिक लक्ष्य तक पहुँचने के लिए अगले दिन उसे आठ से भी ज़्यादा प्रोडक्ट बेचने होंगे। आर्थिक लक्ष्य ट्वेंटी ट्वेंटी क्रिकेट मैच के लक्ष्य की तरह ही होते हैं। बाद में खेलने वाली टीम जानती है कि उसका लक्ष्य क्या है और जीतने के लिए उसे हर ओवर में किस औसत से रन बनाना है। हर ओवर के बाद अपेक्षित औसत घटता बढ़ता है और यही मासिक व वार्षिक आर्थिक लक्ष्यों के बारे में भी सही है। आर्थिक लक्ष्य बनाना और उनके संदर्भ में अपनी प्रगति की जाँच करते रहना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि हम अक्सर इस बारे में बहाने बनाते रहते हैं। हमें लगता है कि हम बहुत मेहनत कर रहे हैं, हमें लगता है कि हम जितना कर रहे हैं उससे ज़्यादा नहीं कर सकते, लेकिन याद रखें, मेहनत का मतलब हमेशा सफलता नहीं होता। सफलता पाने के लिए यह ज़रूरी है कि मेहनत सही दिशा में की जाए।
आर्थिक विश्लेषण से हमें यह पता चल जाता है कि हम सही दिशा में मेहनत कर रहे हैं या नहीं। देखिए, महत्वपूर्ण बात यह नहीं है कि आपका इनपुट क्या है, महत्वपूर्ण बात तो यह है कि आपका आउटपुट क्या है। यानी महत्वपूर्ण बात यह नहीं है कि आप कितनी मेहनत कर रहे हैं, बल्कि यह है कि आप कितने सफल हो रहे हैं। यहाँ पर एक कोटेशन है, अगर आपको वह फ़सल पसंद नहीं जो आप काट रहे हैं तो उस बीज की जाँच करें जो आप बो रहे हैं। इसको फिर से समझ लीजिए, अगर आपको वह फ़सल पसंद नहीं जो आप काट रहे हैं तो उस बीज की जाँच करें जो आप बो रहे हैं। तो ये था हमारा आर्थिक लक्ष्य बनाएँ सिद्धांत नंबर दो। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगती है या आपको ये ऑडियो अगर आपको अच्छी लगती है तो आप इसे लाइक कर सकते हैं। और अगर आपको ये लगता है कि इस ऑडियो की ज़रूरत आपके फ्रेंड्स को भी है तो आप इसे शेयर भी कर सकते हैं। अगर आप हमारे चैनल के दूसरे ऑडियो या वीडियो देखना चाहते हैं तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर प्लेलिस्ट में जाकर जाकर यहाँ पर दूसरे वीडियोस को देख सकते हैं। अपने अनुभव या वीडियोस को और बेहतर बनाने के लिए हमें कमेंट करना न भूलें। धन्यवाद।